दूस्तो स्वागत आपका टेकैनिकल एज़ुकेशन चैनल में दोस्तो आज आप लोग को हम बताएंगे आइटी आइ में फ़र्ट येर में कौन-कौन से कितावे चलती हैं और कितनी कितावे चलती हैं और उसी के वीडियो को जाशार लाइक करिएगा और इसे शेयर भी कर दीजेगा तो चलिए वीडियो कुछाट करते हैं और आपको मदाते हैं कि ITI के फर्स्ट येर में कौन-कौन से किताबे चलती हैं और उनके इस लेवल्स क्या हैं देखिए सबसे जो आपकी महत्यपुर किताब होती है वो होती आपकी ये थियोरी की चाया आप किसी भी टेट के हो चाया आप इलेक्टिसियन के हो या फिर आप फिटर के हो या फिर आप आरेसी के हो आप किसी भी टेट के हो तो आपकी जो में किताब होती है वो होती आपकी यह आप हम बात करते ह exertion की तो अगर आप फिटर के हो तो यह आपका फिटर फिटर थियोरी के नाम से आपकेśl फिटर में चलती होい अब हम बात करते है आप पर हैं दूसरी किता और हमारी क्यूंस होती है यह पर है प्रेटिकल की कौन सी होती है पेटिकल अगर आप फीटर के होंगे तो आपका फीटर पेटिकल होगा वहीं हम बात करते हैं अगर आप इलेक्टिसियन के होंगे तो आपका इलेक्टिसियन पेटिकल होगा यह रही हमारी दूसरी किताब अब आपको हम बताएंगे तीसरी किताब आपकी कौन सी होती है तो तीसरी किताब आपकी होती है वरकसाप अन कल्कुलेशन यह किताब समय कामान होती है यहनि की सारे टेड़ों में चलती है वरकसाप कल्कुलेशन में आपको workshop calculation मतलब हुआ इसमें आपको math सिखाय जाएंगे कुछ arts वगरा सब अच्छे सिखाय जाएंगे मतलब आपको सारे calculation के आपको इसमें सिखाय जाएंगे math से related और science मतलब आपको इसमें science से कुछ important chapter आपको पढ़ाय जाएंगे तो workshop calculation सारे हमें common चलता है यानि कि सभी टोडों में या सेम किताब चलती है अब हम बात करते हैं आपका यहाँ पर तीसरे की चौथे किताब की बारे में तो चौथा किताब हमारी जो होती है वो होती है employability skill और employability skill भी आपकी हर जगा चलती है मने कि सारे टेडों में आपकी employability skill की किताब चलती है यह रही हमारी चौथी किताब अब आते हैं पांचमे किताब पर तो पांचमी किताब हमारी होती है engineering drawing की engineering drawing की भी किताब हर टेड में चलती है और अलग-अलग टेड के नाम से रहती है जैसे कि यहाँ पर free electrician engineering drawing है वहीं अगर आप fitter के होंगे तो fitter engineering drawing होगी अब हम बात करेंगे यह रही हमारी पांचमी किताब कौन सी रही है हमारी पांचमी किताब तो इसका मतलब आप दोस्तों समझ गए होंगे कि अगर आप ITI first year में हैं तो आपको कम से कम 5 किताब आपको पढ़नी होंगी कितनी किताब पढ़नी होंगी 5 किताब अब आपको हम बताएंगे सारे किताबों के बारे में क्यों के अंदर क्या क्या दिया रहता है और उन किताबों के अंदर आपको क्या क्या पढ़ना होता है अब देखिए यहाँ पर हम बात करेंगे Electrician Theory Electrician Theory में आपको क्या पढ़ना रहता है तो Theory मतलब आपको इसमे Theory, theoretical part आपको सारे पढ़ने होते हैं जैसे किमाली यह आपका machine हो गया या फिर आपका AC motor हो गया, DC motor हो गया तो उसके बारे में आपको अच्छे से Electrician Particle देखिए इसमें आपको करना क्या होता है इसमें आपको पेडिकल करा जाता है आपके वर्कसाप में और उसे लेटेड आपकी फाइल बनाए जाती है और उसमें आप फाइल में लिखते हैं यानि कि आप पेडिकल करकर और जो रिजल्ट आता है उसको आप अपने फाइल में लिखते हैं यह रही हमारी दूसरी किताब अब हम बात करते हैं आप पर है इसमें आपको हम बताई दिये थे इसमें आपको science और math पढ़ने होते हैं अब हम बात करते हैं employability skill तो employability skill में आपको आपके जो आपका हो रहा है उसे लेटेट आप पढ़ते हैं मतलब जो आपके वेवसाइ है उसे लेटेट आप पढ़ते हैं कि आपनी mental availability को आप इसमें अच्छे से चेक करते हैं और आपको बता दू में कि employability skill में कंप्यूटर के भी आप chapter अच्छे से आप इसमें पढ़ते हैं इसमें आपको कंप्यूटर के कुछ question और कुछ chapter भी आपको मिल जाते हैं अब हम बात करते हैं आपपने drawing की तो drawing में आप engineering drawing सीखते हैं यहाँ पर engineering drawing आपकी अलग types की drawing होती है तो इसमें आप सीखेंगे इनिरिंग ड्राइंग आसा करता हूँ आप लोग को वीडियो बहुत ही पतंदा योगी तो चैनल को लाइक करिएगा और जाजाए से सेर करिएगा मिलते अगले वीडियो में तब तक लिए नमस्कार